रादे रादे मिच्वों, हनुमान जैन्ती को हनुमान जी के जनमोच्व के रूप में पुरे देश में बहुत हर्ष और उत्सा के साथ मनाया जाता है। ऐसी मानेता है कि इस दिन हनुमान जी का विदिवत पूजन करने से व्यक्तिके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और जीवन में सुक समर्गी आती है। आज हम आपके लिए यहां पर लेकर आए हैं हनुमान जैन्ती की पूजन सामगरी, पूजा विदि और कथा। तो चलिए शुरू करते हैं हनुमान जैन्ती की पूजन सामगरी से। हनुमान जी की पूजा के लिए आपको जिन जिन सामग्रियों की आवश्यक्ता होगी वो कुछ इस प्रकार है लाल कपड़ा या लंगोर जो आप हनुमान जी को वस्त के रूप में पहनाएंगे जलकलश, कंकू, जनेवू, गंगाजल, सिंदूर, चांदी या सोने का वर्ग, लाल फूल और माला, इत्र, भुने चने और गुड, बनार्सी पान का बीडा, नारियन, केले, सरसो और चमेली का तेल, घी, तुलसी पत्र, दीपक, धूब और अगर्बत्ती और कपूर तो पूजन से पहले ये सारी सामगरिया बिज्जगा एकत्रत कर लीजिए हनुमान जैन्ती, पूजा विधी हनुमान जैन्ती के दिन प्राताकाल स्नानादी से निवृत्त हो करके स्वक्ष वस्त्र धारन करिए वस्त्र के विशे में ये ध्यान रखे कि लाल रंग के वस्त्र आपको धारन करने हैं और यदि किसी वजह से आपको लाल रंग के वस्त्र नहीं मिल पा रहे हैं तो उन परिस्तितियों में पीले रंग के कपड़े पहन कर हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए ध्यान रखें काले या सफीद रंग के कपड़े पहन करके हनुमान जी का पूजन ना करें इसके पर शाथ पूजा घर में लाल रंग के आसन पर आपको बैठना है तो लाल रंग के आसन पर बैठिए और अपने सामने एक पटा रख करके उसके उपर लाल रंग का कपड़ा बचाईए कपड़े के उपर लाल रंग के फूल पर हनुमान जी की मूर्ति को रखिए मूर्टी स्थापना के बाद आप उनके पास एक घी का और एक सरसो के तेल का दिया जलाईए साथी साथ अगरबती और दूबती भी जलाईए इसके बाद आपको हनुआन जी का आवाहन करना है तो हाथ में चावल और फूल लेकर के संकल्प कीजिए और हनुमान जी का ध्यान और आवाहन करें इसके बाद सिंदूर में चमेली का तेल मिला करके मूर्टी पर उस सिंदूर का आपको लेपन करना है लेपन में इस बात का ध्यान रखिए कि लेप आपको पाउं से शुरू करके सर तक लगाना है यानि पैर से शुरुआत कीजिए लेपन की सिंदूर के लेपन के बाद उन्हें चांदी या सोने का वर्ग जो आपने रख रखा है उसे मूर्टी पर लगाएं इसके पहशाथ हनुमान जी को वस्टरपित कीजिए यानि वस्ट के रूप में लाल रंग का लंगोट उन्हें पहनाईए हनुमान जी पर इत्रच रखिए और उनके सर पर कंकु का टीका लगाईए इसके बाद उन्हें पुष्प अर्पित कीजिए यानि लाल गुलाव और माला हनमान जी को चढ़ाए इसके बाद आपको नैवेद्य अर्पित करना है तो नैवेद्य में भुने चने और गुड का नैवेद्य सर्वशिष्ट होता है साथी साथ बूंदी के लड़ू भी आप नैवेद्य में रख सकते हैं इसके परशाथ नैवेद्य में तुलसी पत्र रखें सामाने तया 11 तुलसी पत्र रखे जाते हैं और ये तुलसी पत्र हनुमान जी को बहुत प्री होते हैं ये आपके जीवन में शुबता लेकर आते हैं तो नैवेद्दे पर ग्यारा तुलसी पत्र रखिए और उसके बाद भगवान स्री हनुमान पर केले चड़ाईए इसके परशात मुख शुद्धि के लिए भगवान स्री हनुमान पर बनार्सी पान का बीडा अर्पित करें और इस बात का ध्यान रखें कि इस पान में लौंग लगी होई होनी चाहिए इस पुरी क्रिया के बाद आप वहीं पर बैठ करके ग्यारा बार हनुमान चालिसा का पाठ करिए या फिर सुंदर कान का पाठ कीजिए या फिर हनुमान बाहु का पाठ आप वहाँ पर कर सकते हैं पाट करने के पश्चात हनुमान जी की आर्ती करें आर्ती करने के पश्चात आपको क्षमा याचना करना है भगवान स्वी हनुमान से कि यदि आपकी अज्यानता के कारण पूजा में कुछ कमी रह गई हो तो उन कल्थियों के लिए वे आपको क्षमा करें इस प्रकार से भग्वान स्री हनुमान का पूजन करने से नस्या ही आपके जीवण में शुबता आएगी हनुमान जयनती कथा हनुमान जयनती के संदर्ब में कई कथाएं प्रचलित हैं यद्यपी उन inserting एक कथा हम आपके लिए यहां पर लेकर आए हैं तो चलिए शुरू करते हैं कथा इस कथा के अनुसार जब अग्मी देव से मिली हुई खीर को राजा दशरक्त ने अपने तीनों राणियों को बाढ़ दी तो कह कही के हाथ में से एक छील ने जपटा मार कर कुछ खीर अपने मुँ में ले ली और वापस उड़ गई चील जब उर्ती उर्ती देवी अंजना के आश्रम के ऊपर पहुँची तो अंजना ऊपर देखनी थी और अंजना का मुँ उस समय खुला हुआ था जिससे खीर का थोड़ा भाग उनके मुँ में गिर गया और अनायासी उन्होंने वह खीर खा ली इस खीर के खाने के कारण उनके गर्ब से भगवान शिव के अवतार हनमान जी ने जन्म लिया चैत्रमास की पुनित थी पूर्निमा के मंगलवार के दिन जने उधारन के हुए भगवान शिवी हनमान का जन्म हुआ तो यह थी हनमान जैन्ती की पूजन सामगरी, पूजाविधी और कथा नमू नारायन